नमस्कार दोस्तों, welcome to SSN IAS MPPSC classes Bhopal. आज का हमारा टॉपिक है प्लासी का युद्ध, Battle of Plassy. इसके अंतर्गत हम इस युद्ध के कारण, परिणाम तथा इसके महत्व पर चर्चा करेंगे और इस युद्ध से संबंधित जो प्रश्न आपके प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा में पूछे गए हैं उन पर भी हम चर्चा करेंगे। इसके अलावा इसके आंसर को आपको किस तरीके से लिखना है इस पर भी हम विशेष रूप से चर्चा करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। Battle of Plassey, प्लासी का युद्ध। तो प्लासी का युद्ध 23 जून 1757 को सिराजुद्दौला, जो कि बंगाल के नवाब थे, तथा रॉबर्ट क्लाइव के बीच में हुआ था। यह नदिया जिले में, जो कि बंगाल में स्थित है, भागीरथी नदी के किनारे हुआ था। इस युद्ध में सिराजुद्दौला के सेनापति मीर जाफर ने इनका साथ नहीं दिया था। इसके अलावा आप देखेंगे कि जो इनकी मौसी थीं घसीटी बेगम, जगत सेठ, पूर्णिया के नवाब शौकत जंग, मानिक चंद, राय दुर्लभ, यार लतीफ़ आदि लोगों ने रॉबर्ट क्लाइव का साथ दिया था। यहाँ पर पहली बार रॉबर्ट क्लाइव ने डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को अप्लाई किया और फूट डालो राज करो की नीति के अंतर्गत इस युद्ध को जीत लिया। नेक्स्ट, कॉजेज, कारण, British conspiracy against Sirajuddaula, Sirajuddaula के विरुद्ध अंग्रेजों का षड्यंत्र इस युद्ध के कारणों में एक था। Tension in the British and Nawab Sirajuddaula, अंग्रेजों और नवाब सिराजुद्दौला में तनाव। नेक्स्ट कारण, फोर्टिफिकेशन बाय द ब्रिटिश, अंग्रेजों द्वारा किलेबंदी करना। Next, authority over Kasim Bazar and Calcutta, Kasim Bazar व कलकत्ता पर अधिकार। Black hole tragedy 20 जून 1756, कालकोठरी घटना। ये अपने आप में एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जिस पर कि मेंस में थ्री मार्कर क्वेश्चन पूछा जा चुका है। इस पर हम बात करते हैं कालकोठरी घटना, जिसे हम Black hole tragedy भी कहते हैं। यह घटना 20 जून 1756 की थी। इस घटना के अंतर्गत एक छोटा सा कमरा था जिसमें 146 अंग्रेज़ों को बंदी बना दिया गया था और इसमें अगले दिन केवल 23 जो अंग्रेज़ थे वो जीवित बचे थे। इस घटना के विषय में हॉलवेल नामक एक व्यक्ति के द्वारा बताया गया है। हालांकि भारतीय इतिहासकार इस घटना से इनकार करते हैं। नेक्स्ट है violation of treaty of Alinagar, Alinagar की संधि का उल्लंघन। इस क्वेश्चन पे भी हम चर्चा करेंगे कि अलीनगर की संधि क्या थी, किनके बीच में हुई। तो अलीनगर की संधि 9 फरवरी 1757 को बंगाल के नवाब और अंग्रेज़ों के बीच हुई थी। प्रावधान या प्रोविजंस, तो इन प्रोविजंस की हम बात करते हैं। नवाब द्वारा छीनी गई संपत्ति, फैक्ट्री तथा किले अंग्रेज़ों को वापस कर दिए जाएंगे। नेक्स्ट प्रोविजन था फर्रुखसियर द्वारा प्रदान अंग्रेज़ों की सभी सुविधाओं को नवाब ने स्वीकार कर लिया। बंगाल, बिहार और उड़ीसा में अंग्रेज़ों को बिना चुंगी दिए व्यापार करने की स्वतंत्रता दी गई। कलकत्ता में अंग्रेज़ों के सिक्के चलाने का अधिकार मान्य हुआ। अंग्रेज़ों को कलकत्ता को पुनः किलेबंदी करने की स्वतंत्रता मिली। और एक और प्रोविज़न हम इसके अंतर्गत देखते हैं, नवाब तथा अंग्रेज एक दूसरे के शत्रु को अपना शत्रु समझेंगे तथा युद्ध में एक दूसरे की सहायता करेंगे। तो ये अलीनगर की संधि के प्रावधान थे, लेकिन रॉबर्ट क्लाइव को इस संधि से भी संतुष्टि नहीं हुई और उसने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के ऊपर अलीनगर की संधि के उल्लंघन का आरोप लगाया और इस युद्ध को स्टार्ट कर दिया। नेक्स्ट, इस युद्ध के परिणाम। The British emerged victorious in the war and indirectly the rise of England power in India. युद्ध में अंग्रेज विजयी हुए और परोक्ष रूप से भारत में अंग्रेजी सत्ता का उदय हुआ। Mir Jafar was made the new Nawab of Bengal. Mir Jafar को बंगाल का नवा, नया नवाब बनाया गया। The power of the French in India was completely exhausted. Bharat में फ्रांसीसियों की शक्ति पूर्णतः लगभग समाप्त हो गई।
Clive received a jagir of 30,000 pounds annual income from Mir Jafar. Clive को मीर जाफ़र से तीस हज़ार पाउंड वार्षिक आय की जागीर प्राप्त हुई। The path of establishing a state in India open for the Britishers. अंग्रेज़ों के लिए भारत में राज्य स्थापित करने का मार्ग खुल गया। The company also got 24 parganas. Company को 24 परगने के भूभाग भी मिल गए। अब हम बात करते हैं इस युद्ध के इम्पोर्टेंस या महत्व की। तो इन महत्वों को देखते हैं। तो the battle of Plassey has historical significance in Indian history. भारतीय इतिहास में प्लासी के युद्ध का ऐतिहासिक महत्व है। Due to this war the British were able to establish their rule in India. इस युद्ध के कारण अंग्रेज भारत में अपना शासन स्थापित करने में सफल हो सके। The success of Plassey and the conquest of Bengal made the British efforts to conquer North India later. Plassey की सफलता और बंगाल की विजय ने अंग्रेजों द्वारा कालांतर में उत्तर भारत की विजय के प्रयासों को सफल बनाया। Plassey greatly increased the power and means of the British. Plassey ने अंग्रेजों की शक्ति और साधनों में वृद्धि कर दी। As a result, the company had no difficulty in defeating Nawab Sujauddaulah of Awadh and Mughal Emperor Shah Alam II in Battle of Buxar. इसके परिणाम स्वरूप कंपनी को अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को बक्सर के युद्ध में हराने में कोई कठिनाई नहीं हुई। According to Malleson, possibly in history such a war was never fought. It may be an exaggeration, but certainly it was a very important link in the chain of gaining authority over India. Malleson के अनुसार संभवतः इतिहास में इतना प्रभावित करने वाला युद्ध कभी नहीं लड़ा गया। संभवतः यह अतिशयोक्ति हो, परंतु निश्चय ही भारत पर अधिकार प्राप्त करने की श्रृंखला में यह अत्यंत महत्वपूर्ण कड़ी थी।
तो इस तरीके से हमने देखा कि बंगाल में प्लासी के युद्ध के दौरान किस तरीके से रॉबर्ट क्लाइव ने सिराजुद्दौला को पराजित किया। तो सबसे पहले हम इसका रिवीजन कर लेते हैं। Battle of Plassey, प्लासी का युद्ध 23 जून 1757 between Sirajuddaula and Robert Clive, place Nadia district, Bengal, Bhagirathi river. Prelims में आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, प्लासी का युद्ध कब हुआ, प्लासी का युद्ध किन के बीच हुआ, प्लासी का युद्ध किस जिले में हुआ, प्लासी का युद्ध किस नदी के किनारे हुआ, ये सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। और थ्री मार्कर में अगर आपका Battle of Plassy आता है तो आप सबसे पहले इसमें लिखेंगे 23 जून 1757 किनके बीच, सिराजुद्दौला और बंगाल के नवाब तथा रॉबर्ट क्लाइव के बीच, और जगह नदिया डिस्ट्रिक्ट बंगाल, भागीरथी रिवर, उसके कारण और परिणाम। नेक्स्ट कारणों की बात कर लें तो इसके कारणों को हमने देखा कि सिराजुद्दौला के विरुद्ध अंग्रेज षड्यंत्र रच रहे थे, दोनों के बीच में तनाव हो गया था, अंग्रेजों द्वारा किलेबंदी की जा रही थी, कासिम बाजार और कलकत्ता पर अधिकार कर लिया गया, कालकोठरी घटना और अलीनगर की संधि का उल्लंघन, ये कुछ कारण हैं जिनके कारण प्लासी का युद्ध संचालित होता है। परिणाम की अगर हम बात करें तो इस क्वेश्चन को अगर हम थोड़ा समझने का प्रयास करें तो ये पहला युद्ध था ब्रिटिशर्स का जिसमें वो जीतेंगे और भारत में सत्ता स्थापित करने की दिशा में धीरे-धीरे कदम बढ़ाएंगे। तो सबसे पहले ब्रिटिश में भारतीयों, ब्रिटिश की जो सत्ता थी वो भारत में स्थापित हो जाती है। सिराजुद्दौला के बाद मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया जाता है, इन्हें क्लाइव का गीदड़ भी कहा जाता है। भारत में फ्रांसीसी शक्ति भी लगभग समाप्त हो जाती है। क्लाइव को मीर जाफर से तीस हज़ार पाउंड की इनकम प्राप्त होती है तथा भारत में अंग्रेजी सत्ता का स्थापित करने का मार्ग खुल जाता है, 24 परगने का भूभाग भी मिल जाता है। महत्व में हम देखें तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण युद्ध था, ऐतिहासिक महत्व है इसका। तो इस तरीके से हमने इसके कारण, परिणाम, महत्व पर चर्चा की। अब हम बात करते हैं मेंस के क्वेश्चन पे। तो एक तो आपसे सीधा क्वेश्चन जो पूछा गया है वो है प्लासी का युद्ध। दूसरा जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है अलीनगर की संधि। तीसरा जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है Black hole tragedy या कालकोठरी घटना। तो इस तरीके से आपसे तीन क्वेश्चन तो ये मेंस में पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा हम प्रीलिम्स की बात करें तो अलीनगर की संधि कब हुई, कालकोठरी घटना 20 जून 1756 की, इनसे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। प्लासी का युद्ध कब हुआ था, किस नदी के किनारे हुआ था, ये सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ चुके हैं। Thank you very much.